एक छोटी सी एक सेकंड की गुस्सा, एक सेकंड का आपकी गलती, मिस्टेक आपकी जिंदगी बर्बाद कर सकती है, किसी की जिंदगी बर्बाद कर सकती है।
The internet is full of bro science, fake knowledge, half information, or propaganda. Your quest of reliable, authentic health information ends here. So subscribe this channel and hit the bell icon, and you never have to go anywhere else ever again.
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर परमजीत, आप देख रहे हैं Dr.Education. दोस्तों, बहुत अच्छा लगा मुझे ये देख के कि लोग अब इनटॉलरेंट हो गए हैं और ये बहुत अच्छी बात है। acid attack जैसी जब भी कोई एक छोटी सी बात भी बाहर निकलती है तो लोग उसके ऊपर आवाज़ उठाते हैं, अपनी इनटॉलरेंस बताते हैं। लेकिन कई लोगों को अब भी इसकी गहराई समझ में नहीं आती होगी। उनके लिए ये वीडियो है कि उन्हें पता चले कि एक acid attack से, एक केमिकल बर्न से क्या इफेक्ट होता है और अगर कभी ऐसा हो भी जाए तो आपको क्या करना होगा, आपके शरीर पे क्या इफेक्ट होगा, उसको कैसे आपकी जान पे बना सकती है, लिटरली आपके अंदर चले जाए, मुंह के अंदर चले जाए तो क्या होगा, और उसका ट्रीटमेंट अगर हॉस्पिटल जाते हैं, पहुंचते हैं, तुरंत के तुरंत कैसे करना होता है, उस एरिया में जहां पे एसिड बर्न हो जाए वहां पर क्या करना है तुरंत, ये जानकारी भी होनी ज़रूरी है। शायद जो लोग इसको सीरियसली नहीं लेते, ये जान के फिर सीरियसली लेने लगेंगे कि ये कितनी गहरी और कितनी ज़रूरी बात है और कितनी मही कितनी ज़्यादा डेंजरस बात है अगर हम ए, कोई भी सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर इसको गलत तरीके से पोर्ट्रे भी करे, चाहे उसका इंटेंशन हो या ना हो। तो पहले बात करते हैं, वो बात अलग है सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर का क्या रोल है, एक इन्फ्लुएंसर की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है, गुड इन्फ्लुएंसर बैड इन्फ्लुएंसर क्या है, टिकटॉक पे क्या इशू है, क्या वो आपके हेल्थ के लिए, आपके माइंड के लिए अच्छा है बुरा, उन सब पे वीडियो बनाना अगर आप चाहते हैं कि मैं बनाऊं तो नीचे कमेंट सेक्शन पे लिखिएगा, अपने व्यूज़ बताइएगा, ताकि फिर उसके बेसिस पे हम ज़रूर उस पे वीडियो बनाएंगे। बट केमिकल बर्न्स एक बहुत सीरियस बात है जिसके बारे में नॉलेज एटलीस्ट आपको होनी चाहिए। चाहे आपको ये लगे है मेरे ऊपर कहाँ कोई एसिड गिरेगा, लेकिन नहीं, केमिकल बर्न्स और भी कारण से हो सकते हैं। सो केमिकल बर्न्स के बारे में जानकारी आपको होनी चाहिए। acid attack हो या केमिकल बर्न हो, ये बेसिकली आपके स्किन पे, आपके आईज पे, आपके मुंह के अंदर जाने वाले केमिकल इरिटेंट की वजह से हो सकता है। ये एसिड हो सकता है, ये बेस हो सकता है, इनको हम इसीलिए केमिकल बर्न या कॉस्टिक बर्न भी बोलते हैं। और ये रिएक्शन के वजह से होता है। मुंह के अंदर चले जाए तो अंदर भी ऑर्गन्स को डैमेज कर सकता है, गल सकते हैं आपके ऑर्गन। और इसीलिए अगर मुंह के अंदर चला जाए तो लिटरली मुंह के अंदर कट्स के लिए आपको चेक करना होगा, बर्न्स के लिए, छालों के लिए चेक करना होगा और तुरंत के तुरंत आपको हॉस्पिटल रश करना पड़ेगा। अगर बाहर है तो नाइन वन वन कॉल करें, नहीं तो लोकल हॉस्पिटल में तुरंत दौड़ के फटाफट लेके जाएं पेशेंट को। अब क्या हो सकता है, ये क्या क्या चीजें एसिड हो सकती हैं, केमिकल बर्न्स जो कॉज कर सकती हैं, स्कूल, वर्क प्लेस, बाहर बहुत सारी चीजें अवेलेबल है। कार बैटरी का एसिड है, ब्लीच है, अमोनिया है, denture cleaner, teeth whitening products, pool chlorination products, ये सारे प्रोडक्ट्स से एसिड प्रॉब्लम्स, ये सारे केमिकल बर्न्स हो सकते हैं। कौन रिस्क में है? ऑब्वियसली है जो <clears throat> छोटे बच्चे हैं, ओल्डर एडल्ट्स हैं, जो लोग डिसेबिलिटी वाले हैं, वो लोग क्या होता है ये हैंडल नहीं कर पाएंगे केमिकल्स को प्रॉपरली। बच्चे हैं केम, केमिकल्स के आसपास में अपने ऊपर डुलवा लेंगे, बूढ़े लोग हैं उनके हाथ कांपने लग जाते हैं, या लोग डिसेबिलिटी वाले हैं वो गलती से अपने ऊपर गिरा सकते हैं। तो इन लोगों के ऊपर acid attacks acid attacks नहीं होते, लेकिन एसिड बर्न्स हो सकते हैं। और लेडीज के ऊपर जो पागल, जो इंसान भी नहीं होते हैं, जो मैं कह भी नहीं हैवान लोग होते हैं, वो acid attack भी करते हैं। सो, ये होता है दुनिया में। सो, ना हो उतना अच्छा, जितना आप लोग हम लोग आवाज उठाएंगे उठाएंगे उतना लोग जागरूक होंगे। बाकी जब ये ऐसे किसी acid attack होते हैं ऐसे किसी के ऊपर, तो एग्जैक्टली क्या सिम्टम होते हैं वो समझते हैं, ठीक है। ये डिपेंड करेगा कितना डिग्री में बर्न हुआ है, किस प्रकार का केमिकल है, और कुछ पॉइंट समझ लिए, कितने समय तक आपकी स्किन या आपका इंटरनल सिस्टम उस केमिकल कांटेक्ट में था, क्या वो केमिकल आपने निगल लिया या इनहेल किया, जी हाँ, सांस की नली में भी जा सकता है, ऐसा भी केमिकल्स हो सकते हैं। क्या वो केमिकल जो है <clears throat> आपकी स्किन जो है वो कट वुंड, अगर कोई कटी जगह है वो केमिकल कांटेक्ट में आया, लोकेशन ऑफ कांटेक्ट एक छोटी सी उंगली में हुआ या पूरे शरीर पे हुआ, अमाउंट और स्ट्रेंथ ऑफ that chemical ये भी मैटर करता है, और whether that chemical was a gas, liquid और सॉलिड ये भी मैटर करता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप एक अल्कलाइन केमिकल को पकड़ेंगे, उसको स्वॉलो करेंगे, तो it can cause burns on the inside of the stomach, right. ये it may produce a different symptom अगर वो केमिकल बर्न आपके स्किन पे हो और आपके स्टमक में हो, ये अलग अलग आ सकते हैं रिजल्ट उसके। इन जनरल कॉमन सिम्टम्स क्या क्या होते हैं, कोई भी केमिकल बर्न होता है तो जो एरिया है वो ब्लैक या डेड हो जाएगा, mainly because of burn, acid, irritation, redness, burning पहले, फिर डेड हो जाएगा। नमनेस और पेन आएगा, लॉस अगर आंखों में होगा तो विजन प्रॉब्लम, आंखें जा सकती है, लॉस ऑफ विजन हो सकता है, आप जिंदगी भर के लिए अंधे हो सकते हो। और अगर आप अंदर स्वॉलो कर लिया, इनहेल कर लिया तो क्या होगा, तो हेडेक हो सकता है, हो सकता है आपकी ब्रीदिंग सही से काम ना करे, दिमाग को ऑक्सीजन ना पहुंच रहा हो, हार्ट को प्रॉब्लम, आपके इरेगुलर हार्ट बीट हो सकती है, आपको लिटरली इंटरनल सेप्सिस जैसी पिक्चर आ सकती है, लो ब्लड प्रेशर हो सकता है, हार्ट अटैक भी आ सकता है इसके चलते, धड़कन इरेगुलर होके, और हार्ट कार्डियक अरेस्ट भी हो सकता है, शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ भी हो सकती है, जान जा सकती है, वरना माइल्ड सा कफिंग तो हो ही सकता है, सीजर, डिजीनेस, मसल ट्विचिंग, ये सब छोटे मोटे वेरी कॉमन साइड इफेक्ट्स हैं, पर जानलेवा चीज भी हो सकती है, याद रखिए, छोटी बात नहीं है।
Chemical burns जब हॉस्पिटल में आते हैं तो हम हम लोग हॉस्पिटल में इमरजेंसी के डॉक्टर्स उसको कैसे डायग्नोस करते हैं, उसके लिए हम लेवल ऑफ पेन देखा जाता है एरिया अफेक्टेड, उसके ऊपर अमाउंट ऑफ डैमेज देखा जाता है एरिया में, डेप्थ देखी जाती है डैमेज की स्किन के अंदर, आपके साइंस देखे जाते हैं पॉसिबल इंफेक्शन के। याद रखिए जब भी कहीं पे केमिकल बर्न होगा वो एरिया का स्किन, उसका इनेट इम्यूनिटी, पहली इम्यूनिटी खत्म, वहां इंफेक्शन तुरंत हो सकता है, कुछ ही घंटों में जानलेवा इंफेक्शन भी हो सकता है। अगर स्वॉलो कर लेते हैं तो अंदर छेद हो सकते हैं, एसिड जो है पेट में फैल सकता है, लिटरली अमाउंट ऑफ वो चीजें बहुत मैटर करती है। इसके लिए <clears throat> इसके लिए याद रखिए जो इसमें हम ग्रेडेशन करते हैं, इसको कैसे टाइप्स बताया जाता है, इसमें एक डिग्री बताया जाता है। इसमें पहले बताया जाता है अगर सिर्फ अपर लेयर ऑफ स्किन में डैमेज हो रहा है एपिडर्मिस में, उसको बोलते हैं सुपरफिशियल बर्न, इसको बोलते हैं फर्स्ट डिग्री बर्न, जिसमें कि स्किन जो है पील ऑफ भी नहीं हुई है। ठीक है, अगर स्किन पील ऑफ हो गई, उसके ऊपर का अंदर का second degree, second layer involve हो गया डर्मिस, जिसको बोलते हैं partial thickness injury, dermal layer, dermal injury, इसको सेकंड डिग्री बर्न बोलते हैं। और उसके नीचे भी हो गई, स्किन निकल गया, ऊपर की सबक्यूटेनियस निकल, थिक स्किन पूरी खत्म हो गई, उसको कहते हैं third degree burns. Third degree burn बहुत ज्यादा डेंजरस होते हैं और इनको फिर ट्रीटमेंट किया जाता है। देखा जाता है कि पूरे शरीर में किस किस एरिया में फर्स्ट डिग्री है, किस किस कितने परसेंटेज एरिया में सेकंड डिग्री है, कितने percentage of full body area में थर्ड डिग्री बर्न्स हैं। फर्स्ट एड शुरू से फट से कर देना चाहिए शारू। सबसे पहला फर्स्ट एड एड वही है जो सबको पता है, जो केमिकल है, सबसे पहले केमिकल को रिमूव कर, remove the chemical that is causing the burn, और स्किन को आपने रिंस करना है रनिंग वाटर के अंदर दस से बीस मिनट के लिए। जी हाँ, हॉस्पिटल जाने से पहले रनिंग वाटर ठंडा हो चलेगा, रनिंग वाटर के ऊपर, रनिंग वाटर नहीं पानी में डुबो के नहीं रखना, रनिंग वाटर में आपको स्किन को रखना, उसके जगह को रखना है दस से बीस मिनट के लिए। If chemical contact में आया आईज के, तो आईज को कंटिन्यूअसली रनिंग वाटर से रिंस करना है बीस मिनट के लिए बिफोर सीकिंग एनी इमरजेंसी। कुछ भी हॉस्पिटल भागने से पहले ये करना जरूरी है, इसीलिए ये वीडियो जरूरी है। यानी कि सिर्फ हॉस्पिटल भागो, you need to have some knowledge and common sense about what is and you need to do in such a situation. उसके बाद जो भी क्लोथ्स हैं, ज्वेलरी है जिसके ऊपर केमिकल आ गया, वो निकालना पड़ेगा, वरना वो चिपक जाएगा, वो चिपक जाएगा स्किन से, निकलेगा नहीं, राइट। ज्वेलरी है, कपड़े है, निकालना पड़ेगा। उसको क्या करेंगे, <clears throat> जो बर्न एरिया है उसको एक ड्राई स्टेराइल ड्रेसिंग या क्लीन क्लॉथ से उसको आपने कवर कर देना है, रैप कर देना है, ताकि उसके ऊपर धूल मिट्टी इंफेक्शन ना लगे। अगर बर्न सुपरफिशियल है तो आप सिंपल पेन किलर ले सकते हैं, ब्रूफिन, एसिटामिनोफेन, पैरासीटामोल, और इमरजेंसी रूम जा सकते हैं अगर थोड़ा सा सीरियस लग रहा है तो, राइट। याद रखिए Burn को हॉस्पिटल, जब you should go to a hospital अगर अगर आपका बर्न जो है तीन इंचेस से वाइड है, तीन इंचेस तीन इंचेस से ज्यादा है बर्न, अगर आपके फेस, हैंड, फीट, ग्रोइन या बटक में है, फेस, हैंड, फीट, ग्रोइन या बटक, तो आपको हॉस्पिटल जाना है। मेजर जॉइंट, नी जॉइंट या कोई भी मेजर जॉइंट में है तो हॉस्पिटल जाना पड़ेगा, वरना कई बार जॉइंट में कॉन्ट्रैक्शन आ जाता है, चलने फिरने में दिक्कत आ सकती है, इसलिए तब भी जाना पड़ेगा। और अगर पेन होता जा रहा है पेन किलर से या पैरासीटामोल या सिंपल दवाई से नहीं जा रहा तो भी जाना पड़ेगा। अगर किसी भी प्रकार का लो ब्लड प्रेशर, डिजीनेस, चक्कर आ रहा है, ब्रीदिंग प्रॉब्लम हो रही है, तुरंत जाना पड़ेगा। ये सब जरूरी है और इन सब कंडीशन को देखते हुए आपको दवाएं दी जाती हैं। अगर लग रहा है इन्फेक्शन है तो एंटीबायोटिक भी दी जाता है। एंटी इचिंग मेडिसिन, बहुत खुजली होती है बर्निंग में, इतनी खुजली होती है कि पूछो मत, खुजली करोगे और ज्यादा दिक्कत हो जाएगी। और जो डेड स्किन होती है उसको निकालना पड़ता है, डिब्राइडमेंट करना पड़ता है, एक दिन रोज रोज, कई बार रोज करना पड़ता है। स्किन जो निकल जाती है कई बार उसको ग्राफ्ट करना पड़ता है और डिहाइड्रेशन को ट्रीट करना पड़ता है वहां आईवी लाइन से। सिवियर बर्न्स को रिहैबिलिटेशन करना बहुत मुश्किल हो जाता है। Skin replacement, pain management, cosmetic surgery, फिर काउंसलिंग, पेशेंट एजुकेशन, कितना कुछ करना पड़ता है एक सिंपल बर्न के वजह से। एक छोटी सी एक सेकंड की गुस्सा, एक सेकंड का आपकी गलती, मिस्टेक आपकी जिंदगी बर्बाद कर सकती है, किसी की जिंदगी बर्बाद कर सकती है। इसीलिए बहुत ज़रूरी है अपने आपको इस तरीके की नॉलेज को सही अपने दिमाग में रखना। और कोई भी छोटी मोटी चीज़ है उसको छोटे बच्चे, बूढ़े या ऐसे लोग जो चीज़ों को हैंडल नहीं कर सकते उनके दूर रखना है। उनसे केमिकल्स को, घर में सफाई करने वाली चीज़ों को ऊपर रखिए, ऐसी जगह रखिए। घर के अंदर बर्न नहीं होनी चाहिए, वो आपकी गलती है। घर के अंदर बच्चों को, बूढ़ों को, नौजवान, उनको बर्न नहीं होनी चाहिए, ये आपकी गलती है। ये आपको अवॉइड आपको अवॉइड करना पड़ेगा, सोचना पड़ेगा। Keep chemicals away from food and drinks, protective gear पहनो जब भी केमिकल्स को हैंडल करते हो। केमिकल्स को दूसरे केमिकल से मिक्स मत होने दो। You chemicals को यूज नहीं करेंगे तो और अच्छा है। केमिकल्स को वेंटिलेटेड एरिया में रखो, केमिकल्स को ओरिजिनल कंटेनर में रखो, केमिकल को स्टोर करो प्रॉपरली और सेफली डिस्कार्ड करो जब यूज हो गया। ये जानकारी को तुरंत तुरंत शेयर करिए। मुझे पता है क्या क्या वायरल चल रहा है, उससे जरूरी ये जानकारी अगर आपको लगती है तो जरूर शेयर करें। ये जानकारी सबको होना चाहिए, खासकर किसी के घर में बूढ़े हैं, बच्चे हैं तो उनके लिए। सब घर में रह रहे हैं, केमिकल्स को दूर रखिए। Thank you so much, stay connected, stay healthy.